हेलो, कैसे हो प्यारे बच्चों? एक बच्चा मुझसे पूछ रहा था कि सर पढ़ाई तो खूब करने की कोशिश करता हूँ लेकिन फोकस नहीं हो पाता। मतलब पढ़ लेता हूँ, खूब टाइम देता हूँ, पढ़ाई करता हूँ, है ना, रीड भी करता हूँ, पूरी रीडिंग अच्छे से हो जाती है सर, लेकिन ऐसा लगता है कि बीच में फोकस टूट जाता है। पढ़ता हूँ तो समझ में लगता है कि समझ में नहीं आया पूरी तरह से। तो ऐसा क्यों होता है? बिल्कुल सही बात है, फोकस टूट जाता है। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम होती है, जिन बच्चों को भी इस तरह की प्रॉब्लम होती है बेटा, उनके लिए है कि जिन बच्चों को भी इस तरह की प्रॉब्लम होती है उनके लिए है बेटा कि ऐसे बच्चे पढ़ने के बाद में, रीडिंग करने के बाद में, टॉपिक की रीडिंग कर ली एक बार, ठीक है, उसके बाद में उसको समझ लिया, समझने की कोशिश की, समझ लिया, उसके बाद में उस टॉपिक को लिख कर देखो, है ना, क्योंकि पता है क्या होता है, आप पढ़ सकते हो बिना फोकस के, आपका दिमाग कहीं और हो सकता है और आप रीड कर सकते हो, रीड कर रहे हो आप, है ना, ऐसा हो सकता है, लेकिन आप लिख नहीं सकते बिना फोकस के। आपका जब जब आप लिखते हो तो आपका दिमाग वहाँ पे प्रेजेंट होना चाहिए कि आपने क्या पढ़ा है, समझ रहे हो? तो इससे आपका जो फोकस है वो इम्प्रूव हो जाएगा। पढ़ाई करने का जो फोकस है ना, धीरे धीरे आप जो भी पढ़ते हो उसको अपनी लैंग्वेज में लिखो कि आपने सीखा क्या, आपने जो पढ़ा उसमें से क्या लर्न किया, क्या ग्रेस्प किया, तो इससे आपका फोकस इम्प्रूव होता रहेगा। बिल्कुल बहुत अच्छी टेक्निक है, आप इसको एक बार करके देखिए, आजमा के देखिए, आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। आप अगर जिनका फोकस अच्छा है वो तो ऑलरेडी है ही, तो वो तो ये लोग इस तरह की टेक्निक्स काम में लेते ही हैं, ये तो काम, ये मतलब ये टेक्निक्स तो काम में आती हैं उनके लिए ना, हाँ। लेकिन जिनका फोकस के साथ में प्रॉब्लम है, जिनको फोकस करने में दिक्कत आती है, उनके लिए ये बहुत अच्छी टेक्निक है, आप करके देखो। तो आज का जो टॉपिक है बेटा, आज हम पढ़ रहे हैं equilibrium forces, Newton's laws of motion में चल रहा है, और हिंदी में इसको कहते हैं साम्यावस्था। साम्यावस्था का मतलब क्या हो गया, या इक्विलिब्रियम का मतलब क्या हो गया कि भाई अब जो भी पार्टिकल है या जो भी ब्लॉक है या गुटका है, जो भी कुछ है ना, कोई भी ऑब्जेक्ट है, उसमें किसी तरह की गति नहीं है, है ना, या फिर गति है तो यूनिफॉर्म मोशन के हिसाब से है, राइट, मतलब एक्सेलरेशन नहीं है, एक्सेलरेशन उसका क्या है, जीरो है, राइट, एक्सेलरेट नहीं कर रही है बॉडी। एक्सेलरेट करने का मतलब ये मत सोचना कि सर उसकी स्पीड बढ़ नहीं रही है ना, कम भी नहीं हो रही है, ठीक है, हाँ, या फिर अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही है, ये ये मीनिंग है, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ वाली बात है, ठीक है, हाँ। चलो तो इसको समझते हैं बेटा आज। देखो इसमें हमने जो पिछली वाली जो क्लास थी, फ्री बॉडी डायग्राम वाली जो क्लास थी, उसमें हमने क्या काम किया था, उसमें हमने फ्री बॉडी डायग्राम कैसे ड्रॉ करते हैं हम, ये चीज़ सीखी थी हमने। तो उसमें सबसे पहले ही बात आती है कि हमें सिस्टम चूज करना है, राइट। जो भी हमारे पास में ब्लॉक दिया है, जो भी चेन पुली सिस्टम दिया है ना, या रोप पुली सिस्टम दिया है, ब्लॉक्स दिए है उसमें, या जिस भी तरह की प्रॉब्लम या वेज वाली प्रॉब्लम है, तो उसमें हमें सिस्टम क्या करना है, सबसे पहले सिस्टम सेलेक्ट करना है, मतलब निकाय को ढूंढना है कि भाई हाँ हम किसके लिए फ्री बॉडी डायग्राम बनाना चाह रहे हैं, मुक्त बल आरेख बनाना चाह रहे हैं, या फिर हम किसके लिए इक्वेशन लिखना चाह रहे हैं, किस ऑब्जेक्ट के लिए, राइट। तो सबसे पहले हमें सिस्टम आइडेंटिफाई करना है। सिस्टम आइडेंटिफाई कैसे करते हैं बेटा, ये हमने लास्ट क्लास में देखा था, सीखा था। मतलब अगर आपने अभी तक वो क्लास अटेंड नहीं की है फ्री बॉडी डायग्राम वाली, तो एक बार जाके अटेंड कीजिए, उसमें आपको फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ कैसे करते हैं उसके बारे में काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो हमने सीखा था कि पहले सिस्टम को हम आ, क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं, फिर उसको पॉइंट मास लेते हैं। पॉइंट मास लेने के बाद में फिर हम उस पर जो फोर्सेज हैं, मतलब जो बल है, वो देखते हैं कि आ, किसके साथ में, डायरेक्शन के साथ में, मतलब magnitude as well as direction दोनों को हम कंसिडर करते हैं, और उस पॉइंट मास पर हम बल की डायरेक्शन के साथ में बल को क्या करते हैं, ड्रॉ करते हैं ना, फोर्स को ड्रॉ करते हैं, राइट, वेक्टर मेथड से इस तरह से करते हैं। तो अब हम देखेंगे कि भाई अगर कोलिनियर फोर्सेज हों या को प्लानर फोर्सेज हों या फिर नॉन प्लानर फोर्सेज हों, तो उसके लिए हम अगर और आ, क्या बॉडी किस में हो, इक्विलिब्रियम में हो, तो हम इक्वेशंस कैसे लिखेंगे, हम उसको ऐसे इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करेंगे, ठीक है, ये चीज़ आज हम समझेंगे बेटा। अब इस तरह के जो क्वेश्चंस हो गए उनको सोल्व करने के दो मेथड होते हैं, एक आपका वेक्टर मेथड होता है, मतलब सदिश मेथड होता है, और दूसरा आपका कंपोनेंट मेथड है, यानी घटक मेथड है, राइट, घटक तरीका है। तो ये दो मेथड है, इनको भी हम डिस्कस करेंगे। कंडीशन जो है इक्विलिब्रियम की क्या होती है, वैसे हमने एक बार पढ़ ली है, लास्ट जो लेक्चर हुआ था उसमें भी हमने डिस्कस किया था, न्यूटन्स लॉ जो वाले, न्यूटन्स लॉ जो मतलब सेकंड लॉ जो था, जो लेक्चर में हमने डिस्कस किया था, उसमें भी हमने डिस्कस किया था कि भाई हाँ कंडीशन अगर इक्विलिब्रियम की कंडीशन क्या बनती है, या फिर क्या बॉडी के जो एक्सेलरेशन की कंडीशन क्या बनती है, राइट। हाँ, तो ये फिर भी आज हम देख लेंगे इसको कंडीशन को, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं फिर। देखो क्या होती है कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम, क्या है, हम हाँ लास्ट पॉइंट से शुरू कर रहे हैं। क्या होती है कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम, मतलब जो उस पर जो भी फोर्सेज हैं किसी भी बॉडी पर जितने भी फोर्सेज लग रहे हैं उनका वेक्टर सम आपका जीरो होना चाहिए। क्या होना चाहिए, फोर्सेज का वेक्टर सम जीरो होना चाहिए। तो ये कंडीशन होती है वेक्टर सम मेथड, मतलब कि जितने फोर्सेज हैं वो उस बॉडी पर उन फोर्सेज का वेक्टर सम कर लो और वो जीरो के इक्वल रख दो बेटा, तो बॉडी आपकी किस में है, इक्विलिब्रियम में है, साम्यावस्था में है, ठीक है। मतलब क्या हुआ कि जितने भी बल लग रहे हैं, अगर हिंदी वाले बच्चों के लिए मैं बात करूँ तो जितने भी बल लग रहे हैं उनको सदिश, उन बलों का सदिश योग कर दो और उसको जीरो के इक्वल रख दो, जीरो के बराबर रख दो, ठीक है। ये कंडीशन बनती है आपकी किसकी, साम्यावस्था की। दूसरा जो मेथड है उसमें ये कह रहा है कि भाई आपके कंपोनेंट मेथड जो हो गया, यानी कि बल को, बलों जो फोर्सेज हैं उनके हम कंपोनेंट ले लेंगे, दो डायरेक्शन में लेंगे, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। कौन सी में, ध्यान रखना, परपेंडिकुलर डायरेक्शन की, I am talking about perpendicular direction. कैसे, एक तो सपोज सीधा सा हम कोऑर्डिनेट सिस्टम लेते हैं, एक्स और वाई, अगर तीन मतलब कि आपके नॉन कोप्लेनर फोर्सेज हैं ना, प्लेनर फोर्स मतलब कोप्लेनर फोर्सेज मतलब क्या हो गया कि आपका एक ही उसमें प्लेन में है फोर्सेज, राइट। और नॉन कोप्लेनर फोर्सेज का मतलब क्या हो गया बेटा कि आपका थर्ड डायरेक्शन में, मतलब एक्स प्लेनर का मतलब एक्स और वाई में है, राइट। और नॉन कोप्लेनर का मतलब क्या हो गया, नॉन प्लेनर का मतलब क्या हो गया कि भाई एक प्लेन में नहीं है, आपके थर्ड जो आपके डायरेक्शन बनती है यानी जेड डायरेक्शन है उसमें भी फोर्सेज है, फोर्स का कंपोनेंट है, राइट। इस तरह से बात कर रहे हैं हम। तो अगर कंपोनेंट मेथड से करते हैं तो जो भी फोर्सेज हमारे किस में है, एक्स डायरेक्शन में है, एक्स दिशा में है, तो उनका सम कर लेंगे बेटा, ठीक है, हाँ उनका सम कर लेंगे, और जो वाई डायरेक्शन में है उनका भी सम कर लेंगे, और दोनों को क्या करेंगे, इक्वल टू जीरो कर देंगे। तब अगर ये कंडीशन फुलफिल हो रही है तो हमारे बॉडी किसमें है, साम्यावस्था में है, इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। चलो एग्जाम्पल समझते हैं। देखो अब ये माँ एक ब्लॉक है, है ना, गुटका कह लीजिए हिंदी में, जिसका मास एम है, द्रव्यमान एम है, और इसको एक स्ट्रिंग की हेल्प से क्या किया गया है, हैंग किया गया है, टांग दिया गया है। तो अब क्या कर रहा है ये, साम्यावस्था में है, क्योंकि ना तो इसमें किसी तरह का मूवमेंट है, कुछ भी मूवमेंट नहीं है ना, हाँ। तो क्या हो रहा है, बिल्कुल सर सिंपल सी अप्रोच है। क्या अप्रोच है, हम इसका फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो बेटा इसको सबसे पहले क्या करेंगे, हम सिस्टम किसको मानेंगे, यहाँ पर तो एक ही ब्लॉक हमारा, तो एम को ही देख लेते हैं, एम को ही सिस्टम मान लेते हैं ना, हाँ। और इसको सिस्टम को कैसे लिखते हैं हम, पॉइंट मास से लिखते हैं। तो चलो ये सिस्टम मान लिया हमने, पॉइंट मास ले लिया इसको। अब हमें देखते हैं ग्रेविटेशनल पुल जो है, गुरुत्वाकर्षण बल है, वो कहाँ लगेगा, नीचे की तरफ लगेगा सर। इसका मास कितना है, एम जी है, तो चलो ये एम जी नीचे। हम फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं बेटा, free body diagram F B D, किसका, इस ब्लॉक का, राइट। टेंशन, इस स्ट्रिंग में टेंशन लगेगी क्योंकि इसका वेट लग रहा है नीचे की तरफ में, तो स्ट्रिंग में टेंशन कहाँ होगी, अपवर्ड डायरेक्शन में। टेंशन हमेशा देने का ना, लेने का नहीं है, टेंशन पकड़ने का नहीं है, टेंशन दूर भेजने का है, राइट। हाँ, टेंशन दूर भेजो, मतलब यही याद रखने का तरीका है बेटा, ठीक है। क्या कि tension always acts away from the point of consideration, right. क्या हो रहा है, पॉइंट, पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन हमारा क्या है, ये पॉइंट है, इस ये ब्लॉक है, मतलब ब्लॉक से अवे होगी टेंशन, तो टेंशन आपकी ये काम करेगी टी। अब देखो बताओ मुझे, फोर्स और कोई फोर्स काम कर रहा है इस पर? नहीं सर, कोई फोर्स काम नहीं कर रहा, केवल दो ही फोर्स काम कर रहे हैं। कैसे हैं, अलोंग द लाइन है, अलोंग द लाइन है ना, तो कैसे फोर्स हो गए, आपके कोलिनियर फोर्सेज हो गए, मतलब एक ही लाइन में हो गए। तो आप ऐसे केस में क्या करते हैं, मतलब इसको या तो एक्स ले लो या वाई ले लो, एक ही एक्सेस ले सकते हो आप, एक्सेस लेने की जरूरत भी नहीं है। आप सीधा कर सकते हो कि अगर हम अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लेते हैं, ये डायरेक्शन हमारी कैसी है, अपवर्ड डायरेक्शन पॉजिटिव है, और जो डाउनवर्ड डायरेक्शन है उसको हम नेगेटिव मान लेते हैं, राइट। तो क्या हो गया, अपवर्ड टी पॉजिटिव, इसकी इक्वेशन लिख सकते हैं, फोर्स बैलेंस कर सकते हैं। तो टी अपवर्ड डायरेक्शन में पॉजिटिव और एम जी नीचे की तरफ लग रहा है, माइनस एम जी, दो ही फोर्स है। सिग्मा एफ का मतलब होता है बेटा जितने भी फोर्स हैं, सिग्मा एफ, सिग्मा, ये सिग्मा जो है ये कह रहा है, ये समेशन की बात कर रहा है कि जितने भी फोर्स है उनको आप क्या कर दीजिए, सम कर दीजिए उनके डायरेक्शन के सेंस के साथ में। अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव वो लेना है, मतलब साइन लेना है, नेगेटिव है तो माइनस का साइन लेना है, मतलब डायरेक्शन अगर आपके अपोजिट है, मैं क्या बात कर रहा हूँ किसकी, जब आपकी फोर्सेज एक ही लाइन के अलोंग एक्ट कर रहे हो, ध्यान रखना ना। तो एक डायरेक्शन को पॉजिटिव पकड़ लो, दूसरे को नेगेटिव पकड़ लो, बस सिंपल सी बात है। ये पॉजिटिव तो ये नेगेटिव बेटा, वही हम कर रहे हैं। टी पॉजिटिव कर दिया, माइनस एम जी नेगेटिव कर दिया, ये आपका कितना हो गया, ये टोटल फोर्स हो गया, सिग्मा एफ हो गया, राइट, सिग्मा एफ हो गया ना। हाँ, ये साम्यावस्था की कंडीशन क्या है, इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या है, ये इक्वल टू जीरो होना चाहिए। That means T minus M G is equal to zero और T is equal to M G. ये हमारा सबसे बेसिक और सिंपल एग्जाम्पल है, ठीक है। हाँ, कंपोनेंट कब लेते हैं, कंपोनेंट कब जब लेते हैं जब हमारे जो फोर्स है वो एक लाइन के अलोंग ना हो, तो क्या हो, एक प्लेन में लग रहे हो, राइट। उस केस में हम क्या लेंगे, कंपोनेंट लेंगे फोर्स का बेटा। कंपो मतलब एक्सिस मान लेंगे, एक्स एक एक्सिस को एक्स ले लेंगे, एक को वाई ले लेंगे, ठीक है। अगर प्लेन में फोर्स है तो, प्लेन में नहीं है तो बताया था अभी, तीन एक्सिस ले लेंगे, एक्स वाई जेड ले लेंगे, और एक्स के अलोंग में टोटल फोर्सेज निकाल लेंगे, वाई के अलोंग में टोटल फोर्सेज निकाल लेंगे, जेड के अलोंग में टोटल फोर्सेज निकाल लेंगे। एक्स के अलोंग में जो फोर्सेज होंगे उनका सम करके जीरो कर देंगे, वाई के अलोंग जो फोर्सेज होंगे उनका सम करके जीरो कर देंगे। सिंपल सी अप्रोच है बेटा। चलो और एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये देखो सेम वही कहानी है, इसमें क्या हो गया, ये स्प्रिंग दी हुई है, बस मास एम है, तो स्प्रिंग फोर्स कहाँ लगेगा बेटा, स्प्रिंग फोर्स, क्योंकि ये क्या कर रही है, स्प्रिंग एक्सटेंड कर रही है, तो स्प्रिंग क्या करती है, उसको तो आराम पसंद है, आराम मतलब अपनी नेचुरल लेंथ में रहती है, नेचुरल स्टेट में रहती है, तो क्या करेगी, जैसे आपने इसको स्ट्रेच किया है तो ये वापस आने की कोशिश करती है, है ना। हाँ, तो फोर्स कैसे लगेगा, इसके स्ट्रेच नीचे की साइड में है तो फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। तो ये हम मान लेते हैं एफ एस है, एफ एस फोर्स है, तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो कैसे बनेगा, इस मास का एम ब्लॉक का कैसे बनेगा बेटा, सिंपल सा है, एम जी नीचे की तरफ और एफ एस अपवर्ड डायरेक्शन में, अब एक ही डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है और तो कोई फोर्स है नहीं, तो क्या होगा, sigma F is equal to zero. Sigma F क्या है, अपवर्ड डायरेक्शन को हम पॉजिटिव ले लेते हैं, F S minus M G, M G के डाउनवर्ड डायरेक्शन में है तो M minus M G is equal to zero बराबर zero, so F S is equal to M G. वही सिंपल से इक्वेशन है, सीख रहे हैं हम, बेसिक सीख रहे हैं ना, तो सिंपल से ही सीखेंगे बेटा। हाँ, सिंपल एग्जाम्पल लेकर। अब ये देखो, ये एक ब्लॉक है जिसका मास एम है और ये कहाँ पर रेस्ट कर रहा है, ये आपका ग्राउंड पर रेस्ट कर रहा है, या फिर कह लो कि आपके एक टेबल पर रेस्ट कर रहा है, ठीक है। हाँ, तो इस पर एक फोर्स है एफ वन इधर लगा है, एफ टू फोर्स आपका इधर लगा है, तो क्या हो रहा है बताओ। और ब्लॉक कैसे है, साम्यावस्था में है, तो और कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं इसके अलावा, दिख रहे हैं फोर्स? बिल्कुल सर, एम जी नीचे ही लगेगा, और एम जी, क्योंकि एम जी किस साइड में, मैं ब्लॉक की बात कर रहा हूँ, एम जी कहाँ लग रहा है, ब्लॉक पर लग रहा है एम जी नीचे की तरफ। अच्छा, इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक और, और समझ लो थोड़ा सा। एम जी जो आपका ग्रेविटेशनल पुल है, मतलब गुरुत्वाकर्षण बल है आपका, और वो गुरुत्वाकर्षण बल इस ब्लॉक पर लग रहा है उसके मास के कारण, कहाँ पर, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में, नीचे की तरफ, ठीक है। तो जैसे ही नीचे की तरफ है और इसमें यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट बनाया हुआ है सरफेस से, तो क्या कर रहा है, इधर फोर्स लग रहा है, तो ये क्या कर रहा है, मतलब ग्राउंड को प्रेस कर रहा है किसी फोर्स से, मान लेते हैं उसको क्या कर रहा है, एन ले लेते हैं बेटा इसको हम, जो इसने, ओके थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं तो समझ में आएगा अच्छे से। इसने जो फोर्स लगाया ब्लॉक ने ग्राउंड पर, उसको ले लेते हैं हम एन, राइट। क्या लिया हमने, एन कंसिडर कर लिया। और अब जो ब्लॉक ने क्योंकि ग्राउंड पर फोर्स लगा दिया, तो ब्लॉक क्या करेगा, ग्राउंड क्या करेगा, न्यूटन्स थर्ड लॉ, अब इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, तो रिएक्शन फोर्स लगाएगा, तो ब्लॉक पर रिएक्शन फोर्स लग गया बेटा ये एन, राइट। अब वो बात अलग है कि एन एम जी के इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा, वो एक अलग मैटर है, लेकिन ध्यान रखना कि एन और एम जी आपका अलग अलग होते हैं, इसलिए मैंने एन लिया है इसको, ठीक है। हाँ, तो अब इस पर देख लो, अब इसका पॉइंट क्या बनाएंगे, फ्री बॉडी डायग्राम बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं सर। तो चलो क्या करेंगे, सबसे पहले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं तो ब्लॉक को पॉइंट मास कंसिडर कर लेंगे, फिर ब्लॉक पर लगने वाले फोर्स, ध्यान रखना यहाँ पर बच्चे गलती करते हैं, मैंने फ्री बॉडी डायग्राम वाले चैप्टर में भी आपको उस लेक्चर में भी समझाया था कि यहाँ पर बच्चे गलती करते हैं, क्या करते हैं, वो सारे फोर्स या फोर्सेज को मिक्स कर देते हैं। नहीं बेटा, जिसका भी हम फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं जिस बॉडी का, उस पर लगने वाले फोर्स को ही कंसिडर करना है। उस अगर वो बॉडी जिस पर फोर्स लगा रही है दूसरी बॉडी पर या दूसरे ऑब्जेक्ट पर, उन फोर्सेज की तरफ ध्यान नहीं देना है, ठीक है, समझ में आई बात। हाँ, तो इस बॉडी पर, इस ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं तो इस पर कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं सर, ग्रेविटेशनल पुल की वजह से एमजी लग रहा है नीचे की तरफ, लग रहा है ना, हाँ बिल्कुल सही बात है। और सर एफ वन फोर्स ये लग रहा है तो बेटा एफ वन ले लेते हैं हम, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है एफ वन इस डायरेक्शन में, एफ टू आपका अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, सो ये एफ टू, ठीक है। हाँ, और कौन सा लग रहा है, ग्राउंड की वजह से नॉर्मल रिएक्शन ऊपर लग रहा है, ये एन हो गया, क्लियर है। हाँ, और ये एन ब्लॉक की वजह से किस पर, ग्राउंड पर। हाँ, ये एन नहीं लेना है, है ना, क्यों, क्योंकि ये ब्लॉक ग्राउंड पर फोर्स अप्लाई कर रहा है, तो ये एन नहीं लेना है। बाय द मतलब जो फोर्सेज बाय द ब्लॉक वो हम कंसिडर नहीं करेंगे, forces on the block, for जो बल ब्लॉक पर लग रहे हैं, गुटके पर लग रहे हैं, उन्हीं को हम क्या करते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम में कंसिडर करते हैं। जब ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना वापस, अगर हम ग्राउंड के लिए फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो उस केस में हम एन को लेंगे, उस केस में फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे ना ग्राउंड का, लेकिन ग्राउंड का बनाने की जरूरत नहीं, ब्लॉक का बना रहे हैं बेटा, तो ब्लॉक पर लगने वाले फोर्स है ना जो, वो काम में आएंगे, ठीक है। हाँ ओके, तो अब क्या करेंगे सर, एक्स में भी इस डायरेक्शन में भी है और परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्सेज लग रहे हैं, तो क्या करेंगे बेटा, वेक्टर अप्रोच लेंगे, बिल्कुल सही बात है। तो हम मान लेते हैं ये एक्स है आपका और ये डायरेक्शन वाई है, ठीक है। तो इसमें कौन सा मेथड काम में लेंगे, अब अब बताओ मुझे कौन सा होगा। हाँ, कंपोनेंट मेथड काम में लेंगे, ठीक है। Sigma F X equal to zero, sigma F Y equal to zero. तो क्या वेक्टर मेथड काम में नहीं ले सकते सर? बिल्कुल ले सकते हैं बेटा। कैसे करेंगे, देखो अगर मान लो क्या है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, तो दैट मीन्स क्या हो गया भाई, एफ वन और एफ टू आपका इक्वल हो गया, एन और एम जी इक्वल हो गया। समझ में आ रही बात कैसे? देखो सिग्मा एफ एक्स क्या है, sigma F X, F one इधर, ये पॉजिटिव डायरेक्शन, ये negative direction, so F one minus F two, negative direction ले रही है, मैंने वेक्टर फॉर्म में नहीं लिख रहा हूँ बेटा, मैं ध्यान रखना, मैंने डायरेक्शन सीधी ले रही है ना, ठीक है। इक्वल टू क्या होना चाहिए, equilibrium condition zero, that means F one is equal to F two आ गया। दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, सेम है, डायरेक्शन अपोजिट है, सिंपल सी बात है। F Y, sigma F Y क्या आएगा सर, पॉजिटिव एन ऊपर की तरफ पॉजिटिव है, कलर चेंज कर लें इसका, चलो ठीक है, हाँ कोई कंफ्यूजन ना हो ना, हाँ थोड़ा चलो कलर चेंज कर लेते हैं। सिग्मा एफ आई एन ऊपर की तरफ अपवर्ड डायरेक्शन में, एन माइनस एम जी नीचे की तरफ is equal to zero, so N is equal to M G. ये हमारी दूसरी कंडीशन, ये पहली कंडीशन थी, ये हमारी दूसरी कंडीशन आ गई साम्यावस्था के ना, हाँ इक्विलिब्रियम कंडीशन के। तो ये तो हो गया हमारा सिंपल सा कि अगर हम एफ वन की वैल्यू दी है तो हम एफ टू निकाल सकते हैं, एम की वैल्यू दी है तो हम एन निकाल सकते हैं ना, नॉर्मल रिएक्शन निकाल सकते हैं, ठीक है ना, क्लियर है, ओके। तो इसको वेक्टर वेक्टर से करेंगे तो क्या होगा, कुछ नहीं बेटा, सिंपल सी बात है। वेक्टर डायग्राम भी आप ड्रॉ कर सकते हो, कैसे करके देखें, चलो कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
एफ वन पॉजिटिव डायरेक्शन से, इससे शुरू करते हैं एफ वन से, तो हमने ये एफ वन नोट कर लिया, ये एफ वन है सपोज, ठीक है। अब क्या किया हमने, हमने एन ऊपर की तरफ अपवर्ड डायरेक्शन में, तो इसके हेड पर एन की टेल, ये एन हो गया, ये एफ वन हो गया, right, vector F one vector N. अच्छा एफ टू भी है, एफ टू भी है सर, ये इसके हेड पर इसकी टेल एफ टू की, सो ये एफ टू हो गया, राइट। और एम जी नीचे की तरफ काम कर रहा है सर, तो इसके एम जी भी कर देते हैं बेटा, ये लो, ये हमारा एम जी हो गया वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और ये लूप क्या हो गया, क्लोज हो गया। क्या हो गया, लूप क्लोज हो गया, है ना। क्लोज होने का मतलब क्या है कि जो फोर्सेज हैं उनका वेक्टर सम कितना है, जीरो, वेक्टर सम जीरो है। अगर मान लो आपका वेक्टर डायग्राम क्लोज हो जाता है, क्लोज शेप का बन जाता है, तो क्या होता है उसका मतलब बॉडी किसमें है, वो बॉडी किसी भी बॉडी के लिए है ना, हाँ एक बॉडी के लिए, किसी भी मतलब निकाय के लिए, सिस्टम के लिए, कुछ भी बोल दो, तो उसके लिए क्या होता है हमारा, ये अगर क्लोज हो गया डायग्राम, वेक्टर डायग्राम, तो हमारे फोर्सेज का सम कितना हो गया, वेक्टर सम कितना हो गया, जीरो हो गया बेटा। और बॉडी कैसे है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में, ठीक है। तो दोनों मेथड से हमने इसको सोल्व कर लिया। देखो इससे समझ आ गया कि भाई हमारा क्या है, ये जीरो हो गया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब देखो इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं आपसे, कैसे कि किसी एंगल पर ब्लॉक पर फोर्स लग जाए, कोई एंगल है, अभी तक तो हमने हॉरिजॉन्टल लगा दिया था, अब क्या कर दिया हमने, एंगल पर फोर्स लगा दिया बेटा, ठीक है। एफ वन फोर्स काम कर रहा है किस पर, इस ब्लॉक पर, एम मास के ब्लॉक पर, किस क्या कर रहा है एफ वन, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल बना रहा है। तो क्या करेंगे इसमें, simple free body diagram draw करेंगे सर, हैं हाँ ओके। चलो फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं बेटा इसका। तो हम इसको पॉइंट मास ले लेते हैं, चलो यार इसको वाइट से बनाते हैं ना, हाँ ठीक है। ये हमने पॉइंट मास ले लिया इसको, किसको, ब्लॉक को। तो हम, हमें पता है कि एम जी नीचे की तरफ काम करेगा, तो हम एम जी कर देंगे सर, ये हमारा एम जी। और एन ब्लॉक के वेट की वजह से ग्राउंड पे कितना लगेगा, एन फोर्स लगेगा, वापस रिएक्शन एन लगेगी, है ना। तो ये तो क्योंकि ग्राउंड पे लग रहा है एन इसके, तो उसको तो कंसिडर करेंगे नहीं। इस पर जो लग रहा है, मतलब ग्राउंड से कितना फोर्स लग रहा है इस पर, वो एन लग रहा है, तो एन ऊपर की तरफ हो जाएगा, एन ले लिया बेटा हमने, ठीक है। हाँ, एफ आपका हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल बना रहा है, एफ क्या कर रहा है, चलो इसका कलर चेंज कर लेते हैं ना, एफ का यही कलर लेते हैं, ओके।
ये एफ हो गया हमारा एफ वन, ये सारे वेक्टर में ही है, इसको लिखने की जरूरत नहीं है ना। हाँ, और एंगल कितना बना रहा है ये हॉरिजॉन्टल से थीटा, राइट। फ्रिक्शन फोर्स भी दिया है, फ्रिक्शन फोर्स बैकवर्ड डायरेक्शन में काम कर रहा है आपका, कोई भी एफ वैल्यू दी हुई उसकी, राइट। तो ये हमारा एफ काम कर रहा है, क्लियर है। अब ऐसे में ये एंगल सर, बाकी तो ये वाई में आ गया, ये भी वाई माइनस वाई में आ गया, ये माइनस एक्स में आ गया, लेकिन एफ जो है, एफ आपका ना एक्स में है ना वाई में है, ये तो एक्स के साथ में क्या कर रहा है, थीटा एंगल बना रहा है। तो क्या करेंगे बेटा ऐसे केस में, बिल्कुल सही कह रहे हो, क्या करेंगे, कंपोनेंट लेंगे, वेरी गुड। तो हमारा इसका जो कंपोनेंट आएगा, फोर्स के दो कंपोनेंट, थीटा के साथ में कौन सा कंपोनेंट आता है सर, ये एफ कोस थीटा, ये F sine theta, F one है तो F one sine theta, F one cos theta, समझ गए। तो नया फ्री बॉडी डायग्राम क्या हो जाएगा, इस एफ को हम हटा देंगे। अब देखो इसका फ्री बॉडी डायग्राम क्या बन गया, एम जी नीचे, राइट, एन ऊपर, इधर F, F one cos theta, इधर F one, F one sine theta, और ये फ्रिक्शन फोर्स एफ। ये इसका नया फ्री बॉडी डायग्राम बन गया बेटा। आप फोर्स को बैलेंस कर सकते हो, आप फोर्स को क्या कर सकते हो, बैलेंस कर सकते हो, ठीक है। तो आप देख लो, अगर ये साम्यावस्था में है तो सिग्मा एफ एक्स कर दो, क्या करेंगे, sigma F x. Sigma F x कैसे करेंगे सर, एक्स डायरेक्शन में जितनी फोर्स लग रहे हैं उनको हम क्या करेंगे, इक्वल टू जीरो कर देंगे, क्योंकि बॉडी किस में है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है। सो एफ डायरेक्शन में कौन कौन सा है, F one cos theta, N F one cos theta minus F, ये देखो minus F friction force, that is equal to zero, यानी एफ फ्रिक्शन फोर्स कितना हो गया, एफ वन कोस थीटा। अगर थीटा की वैल्यू हमें दी है, एफ वन की वैल्यू दी है, तो हमारे पास में फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू निकाल सकते हैं हम, राइट। ओके, दूसरी कंडीशन क्या बनती है, तो एक्स में कर दिया हमने, वाई में भी करेंगे। हाँ, सिग्मा वाई सर वो करेंगे हम कैसे, बिल्कुल ठीक आ रहा है, sigma F Y is equal to zero, clear है। हाँ, तो वाई में देखो कौन कौन से फोर्स है, अपवर्ड डायरेक्शन में एन है, एफ साइन थीटा है, यानी N plus F one sine theta. Downward direction में क्या है, M G minus M G, ये किस इक्वल होना चाहिए, जीरो के इक्वल होना चाहिए, ये जीरो कर दिया बेटा। सो, दूसरी इक्वेशन क्या आई, N plus F one sine theta is equal to M G. ये हमारी पहली इक्वेशन थी, ये हमारी दूसरी इक्वेशन है। अब जिसमें जिसकी वैल्यू दी है, जो अननोन है वो वैल्यू गिवन है, वो रख के इसमें अननोन की वैल्यू आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, चलो वेरी गुड। तो ये कंपोनेंट समझ में आ गया, वापस समझा देता हूँ एक बार, हल्का सा रिवाइज कर देते हैं। एफ का, एफ वन का कंपोनेंट लेंगे, थीटा एंगल बनाना है बेटा, तो ये एफ वन कोस थीटा हो जाएगा, कंपोनेंट का क्वेश्चन है ये। ये एफ वन इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन, यानी कि ये एक्स में लिया था हमने, ये वाई में चला जाएगा एफ वन साइन थीटा। ठीक है, ये किया हमने। अब इसमें बताओ क्या होगा, इसके कंपोनेंट कैसे निकालेंगे हम, ये एफ यहाँ पे एक्ट कर रहा है तो फ्री बॉडी डायग्राम बना सकते हैं, सीधा बना लें, वेरी गुड, यहाँ बना लेते हैं सर। ओके, तो इसका कंपोनेंट एक देखो ये तो हो जाएगा एक तो F, F one cos theta, और ये देखो ये ऐसे है ना, फ्री बॉडी डायग्राम बनाते टाइम कंपोनेंट लेंगे ऐसे, कंपोनेंट लेना सिखाया था ना, हाँ कंपोनेंट लेंगे तो ये ऐसे ये डायरेक्शन में आ जाएगा, राइट। और दूसरा कंपोनेंट कैसे आएगा, इसके 90 डिग्री पे यहाँ पर, तो नीचे की तरफ आएगा, राइट। तो यहाँ पर हमने कर दिया इसको एफ वन कोस थीटा, ये पॉइंट मास ले लिया इस ब्लॉक को, एम जी नीचे की तरफ, राइट। नॉर्मल रिएक्शन यहाँ पे लगाएगा ये ब्लॉक, तो उसका अपवर्ड डायरेक्शन में नॉर्मल रिएक्शन लगेगी बेटा, किसकी वजह से, ग्राउंड की वजह से, एन ले लिया वो हमने। अच्छा, इसका कंपोनेंट ये डायरेक्शन में भी आएगा, हाँ बिल्कुल आएगा सर, वो क्या आएगा एफ वन, आप कहोगे सर ये यहाँ पे दोनों साथ लिख दिए तो कोई बात नहीं, यहाँ पे लिख देते हैं एफ वन साइन थीटा, ठीक है। हाँ, और क्या बच गया, फ्रिक्शन फोर्स बच गया सर, चलो फ्रिक्शन फोर्स को भी लिख देते हैं, ग्रीन है भाई, ये लो, सब फोर्स आ गए इसके, सिंपल इतना ही करना होता है। क्या करेंगे साम्यावस्था के लिए, इक्विलिब्रियम कंडीशन के लिए क्या है, sigma F X equal to zero, sigma Y F Y equal to zero, मतलब जो एक्स डायरेक्शन में जो फोर्स है उनको सम कर दो और जो वाई डायरेक्शन में जो फोर्स है उनका सम कर दो। तो कर दीजिए बेटा, सिंपल सी बात है, sigma, sigma F X equal to zero, sigma F X क्या आएगा सर, एफ पॉजिटिव डायरेक्शन में ये है, ये पॉजिटिव डायरेक्शन ले रहे हैं एक्स की, ये नेगेटिव डायरेक्शन ले रहे हैं, तो F one cos theta positive, F one cos theta, और फ्रिक्शन फोर्स जो है वो आपका नेगेटिव डायरेक्शन में, minus F equal to zero. ये आपकी पहली इक्वेशन। सेकंड इक्वेशन क्या आएगी, वाई डायरेक्शन में लिख देंगे सर, ओके लिख दो तो बेटा। एंड पॉजिटिव डायरेक्शन में देखो अपवर्ड डायरेक्शन में है, F one sine theta negative direction में, एम जी भी नेगेटिव डायरेक्शन में, so N is equal to नहीं एन इक्वल टू मत करो सीधा, N minus F one sine theta minus M G, और ये किसके इक्वल जीरो है, equal to zero, equal to zero, right. यानी यहाँ पर एन कितना आ गया, एन अगर हमें एफ वन सपोज गिवन है, एफ वन की वैल्यू गिवन है, थीटा की वैल्यू गिवन है, एम की वैल्यू गिवन है, तो एन निकाल सकते हैं ना। हाँ, F one sine theta minus M G plus M G minus, ये इधर प्लस आएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, तो ये हमारा एन आया इसमें। देखो ये दूसरी इक्वेशन आई थी हमारे, तो एन यहाँ पर, और अगर हम इसको कंपेयर करें कि जब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पुल कर रहे हैं, यहाँ पे हम उसको पुश कर रहे हैं, राइट, क्या कर रहे हैं, पुश कर रहे हैं, ऐसे पुश कर रहे हैं, और यहाँ पे हम इसको पुल कर रहे हैं किसी किससे, स्ट्रिंग की हेल्प से। तो एन क्या आया यहाँ पर देखो, एन इक्वल टू, अगर हम एन निकाल देंगे, M G minus F sine theta आएगा यहाँ पर, है ना, minus minus F one sine theta. यहाँ पे क्या हो रहा है, M G plus F one sine theta. तो फोर्स किस में ज़्यादा लगेगा, नॉर्मल फोर्स लग रहा है ना, नॉर्मल फोर्स किस में ज़्यादा लगेगा, और जितना नॉर्मल फोर्स होगा उतना ही फ्रिक्शन होगा, है ना। हाँ, फ्रिक्शन के चैप्टर में पढ़ेंगे अभी हम डिस्कस करेंगे। तो हमेशा ध्यान रखना किसी भी ब्लॉक को पुल करना आसान है, क्योंकि एन की वैल्यू क्या हो जाती है यहाँ पे, कम हो जाती है, राइट, और पुश करना मुश्किल पड़ता है, ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट है बेटा ये, ध्यान रखना है ना। हाँ चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल दे लेते हैं कोई। अच्छा अब ये देखो, ये एक क्या कर रहा है, एम मास का जो ब्लॉक है ये वेज पर, इंक्लाइंड प्लेन पर, इस पर क्या करना है, स्लाइड करेगा। लेकिन यहाँ पे फ्रिक्शन दिया हुआ है, फ्रिक्शन दिया हुआ तो कह रहा है कि ये साम्यावस्था में, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, तो क्या होगा सर, कुछ नहीं, एम जी नीचे काम करेगा, एम जी, और अगर ये एंगल कितना है, सपोज थीटा है, थीटा गिवन है, है ना, एम जी नीचे काम करेगा तो इसके कंपोनेंट हो जाएंगे। और देखो यहाँ पे इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, नॉर्मल रिएक्शन कहाँ पे लगेगी, कौन से डायरेक्शन होगी नॉर्मल रिएक्शन की, कॉन्टैक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर। ये कॉन्टैक्ट सरफेस है, इसके परपेंडिकुलर लगेगी नॉर्मल रिएक्शन, ऐसे लगेगी, राइट। हमने सीखे भी है ना नॉर्मल रिएक्शन वाले, हाँ बिल्कुल सीखी है। और ये देखो अब क्या होगा कि अगर ये थीटा है तो आपका ये भी थीटा हो गया, और ये एम जी का जो कंपोनेंट जाएगा, रियल फोर्स का कंपोनेंट लेते हैं बेटा, हमेशा ध्यान रखना, एम जी रियल फोर्स है ना, एम जी साइन थीटा नहीं कोस थीटा है ना, थीटा बना रहा है ना एंगल, हाँ एम जी कोस थीटा। और इसका दूसरा कंपोनेंट क्या होगा, अलोंग दी प्लेन होगा, इसके 90 पर, ये इसका 90 ये और ये, और इसका इसका 90 क्या आएगा, ये हो गया बेटा। सो ये आएगा आपका M G sine theta. Clear है? फ्रिक्शन फोर्स इसको अपोज कर रहा है, ये क्या कर रहा है, बैलेंस में है, बैलेंस में है तो अब इसकी क्या बना देंगे हम सर, फ्री बॉडी डायग्राम बना देंगे, सिंपल सी बात है। तो एम जी के तो हमने कंपोनेंट ले लिए, तो एम जी को तो लिखने की ज़रूरत नहीं है अब, हाँ बिल्कुल भी नहीं है सर। तो कौन से कंपोनेंट है सर, ये एम जी साइन थीटा।
इसी डायरेक्शन में है ना, along the inclined plane, M G sine theta. और क्या है, फ्रिक्शन फोर्स इसको अपोज कर रहा है। चलो फ्रिक्शन फोर्स भी इसको अपोज में दिखा देते हैं। ये फ्रिक्शन फोर्स हो गया, right. Friction force opposite direction में ना, हाँ, मोमेंट का हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में लगता है फ्रिक्शन फोर्स। और कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे फ्रिक्शन फोर्स के। एन, एन आपका ये डायरेक्शन में है, तो ये आपका इसके परपेंडिकुलर ये एन है, और इसके अपोजिट में कौन सा कंपोनेंट काम कर रहा है, एम जी का, M G cos theta. So ये एम जी कोस थीटा, देखना दोनों कंपोनेंट के बीच में कितना एंगल है, 90 डिग्री का एंगल है बेटा, ध्यान रखना है ना। हाँ, दोनों कंपोनेंट के बीच में एक्स और वाई, क्योंकि एक हम कंपोनेंट लेते हैं एक्स के अलोंग, दूसरा लेते हैं वाई के अलोंग, और एक्स और वाई में कितना एंगल होता है, कितना कोण होता है, 90 डिग्री। ठीक है, चलो वेरी गुड। तो क्या करेंगे आप, सर ये तो एक्स तो हम ये लेते हैं, वाई ये लेते हैं, नहीं बेटा ऐसी कोई बात नहीं, हम अपने क्या करेंगे, कोऑर्डिनेट सिस्टम को थोड़ा सा रोटेट कर लेंगे, इसके अलोंग कर देंगे। तो एक्स और वाई कैसे लेंगे, देखो समझने का पॉइंट है, हाँ कोई बात नहीं, कलर अलग हो जाए। तो हमने क्या काम किया, हमने इसके अलोंग तो एक्स ले लिया बेटा, ये हमारी एक्स डायरेक्शन हो गई, और इसके अलोंग वाई ले लिया, ये वाई डायरेक्शन हो गई। ठीक है, अब तो कोई दिक्कत नहीं है। तो सिग्मा एफ एक्स, भाई एक्स और वाई कौन सी डायरेक्शन लेंगे वो हमारे हाथ में डिपेंड, हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो क्या होगा, sigma F X is equal to zero. तो एफ एक्स ये वाले एक्स है तो पॉजिटिव डायरेक्शन, एफ पॉजिटिव ये, तो ये लो positive, F positive, M G sine theta कहाँ हो गया, नेगेटिव डायरेक्शन में हो गया, minus M G sine theta. ये किसके इक्वल है, सिग्मा एफ एक्स हो गया ना, एक्स डायरेक्शन में फोर्स जो टोटल फोर्स, हाँ इक्वल टू जीरो। तो ये हमारी पहली कंडीशन आ गई, पहली इक्वेशन आ गई मतलब। सेकंड इक्वेशन कौन सी हो सकती है, वाई डायरेक्शन में हो सकती है। तो ये पॉजिटिव एन पॉजिटिव सिग्मा, वो कंडीशन क्या आएगी बताओ मुझे फटाफट। सर वाई डायरेक्शन में फोर्स, क्योंकि इक्विलिब्रियम कंडीशन है तो फोर्स क्या आएगा, जीरो हो जाएगा, यानी कि एन, एन पॉजिटिव डायरेक्शन में, हाँ, और एम जी कोस थीटा नहीं negative, minus M G cos theta is equal to zero. ये सेकंड कंडीशन हो गई हमारी। ठीक है, सिंपल सी बात है। एक्स और वाई में आपको क्या करना है, टोटल फोर्स, और टोटल फोर्स को कैसे इक्वल रखना है, नेट फोर्स को जीरो के इक्वल रखना है, क्योंकि इक्विलिब्रियम कंडीशन है। अगर इक्विलिब्रियम कंडीशन नहीं होती तो हम आगे पढ़ेंगे तो अगले लेक्चर में कि उसको, उसको किसके इक्वल रखेंगे, एम ए के इक्वल रखेंगे। सिंपल सी बात है बेटा। चलो तो समझ में आ गया होगा, उम्मीद है ये। तो ये हमारी इक्वेशन आ गई, जो गिवन है उसके हिसाब से हम क्या कर लेंगे, वैल्यू पुट कर लेंगे, और जो गिवन नहीं है उसको हम वैल्यू निकाल लेंगे। चलो ये क्या है, अभी तक तो हमने देखा था कि दो फोर्स को हम देख रहे थे। अगर फोर्स किसी बॉडी पे, वैसे मतलब चार फोर्स हो गए, मतलब वैसे अगर आ, दो फोर्स मतलब एक डायरेक्शन में दो फोर्स देख रहे थे हम, ठीक है, मतलब दो ही डायरेक्शन में देख रहे थे। अब यहाँ पे प्लेन में ही है लेकिन अलग अलग डायरेक्शन में हो गए, मतलब इसके भी हम दो रास्ते हैं, इसके भी एक तो कंपोनेंट लो सीधे सीधे, एफ वन अगर मान लो ये वाई डायरेक्शन लेते हैं, ये एक्स डायरेक्शन लेते हैं, तो एफ टू का कंपोनेंट एक्स डायरेक्शन में आ जाएगा, एफ टू का कंपोनेंट वाई डायरेक्शन में आ जाएगा, एफ थ्री का कंपोनेंट वाई में आ जाएगा नेगेटिव वाई में, और एक नेगेटिव एक्स में आ जाएगा, और sigma F X equal to zero, sigma Y F Y equal to zero. Simple कर दो, सिंपल सी बात है ना। हाँ, और दूसरा लामीज थ्योरम से सोल्व कर सकते हैं इसको। कैसे कि एफ वन के सामने जो एंगल दिया है वो थीटा वन है, एफ टू के सामने जो एंगल दिया है, दोनों बाकी तीन फोर्स काम कर रहे हैं एक ही पॉइंट पर, राइट, एक ही बॉडी पर। तो क्या कर दिया हमने कि एफ टू पर जो दिया है वो आपका थीटा टू है, एफ थ्री पर जो दिया है, एफ थ्री के मतलब अगेंस्ट दिया है वो आपका थीटा थ्री है। तो सिंपल लामीज थ्योरम यूज कर सकते हैं इसमें। लामीज थ्योरम क्या कहती है भाई, F one upon F one के सामने जो दूसरे जो दोनों फोर्स है उनके बीच में जो एंगल है वो उसका कोसाइन कोस थीटा वन, ये इक्वल है आपके F two upon cos theta two, ये इक्वल है आपके एफ थ्री, तीसरा फोर्स एफ थ्री है upon cos theta three, right. Theta three क्या है, थ्री को हटा दो, एफ वन और एफ टू के बीच में जो एंगल है वो, टू क्या है आपका, टू को हटा दो, एफ वन और एफ थ्री के बीच में जो एंगल है वो, राइट। या फिर हम सिंपल ये भी दिया होता कहीं पर कि अल्फा बीटा गामा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा कि एंगल का नाम क्या ले रहे हैं हम ना, क्योंकि एंगल कितना है वो मायने रखता है बस। तो इनकी वैल्यू रखेंगे तो इनमें रिलेशनशिप आ जाएगा। तो ये लामीज थ्योरम है, सीधी कर सकते हैं हम, सीधा कर सकते हैं ना, हाँ हमें कंपोनेंट लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी अगर इस तरह से कंडीशन हो। लेकिन ये ध्यान रखना कि इसकी वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, यानी कोस थीटा की वैल्यू कितनी नहीं होनी चाहिए, जीरो नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपका क्वेश्चन आंसर जो है वो गड़बड़ हो जाएगा ना, क्योंकि जीरो एफ थ्री अगर मान लो ये जीरो हो गया तो एफ थ्री बाई जीरो क्या हो गया, इन्फिनाइट हो गया, ठीक है, इन्फिनिटी की कोई वैल्यू नहीं होती तो वो नॉट डिफाइंड हो जाता है बेटा। तो हमारा मतलब थीटा क्या होना नहीं होना चाहिए, नाइन्टी नहीं होना चाहिए, दो दो के बीच में क्या होना, एंगल कितना नाइन्टी नहीं होना चाहिए। अच्छा एक ये कंडीशन और देखिए, ये भी एक क्वेश्चन है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, NEET में पूछा गया है, NEET टू थाउजेंड नाइनटीन में पूछा गया है कि एक पार्टिकल है जिसकी इनिशियल वेलोसिटी आपकी क्या है, यू आई क्या है, वी है, उसके बाद में उस पर तीन फोर्स काम करते हैं, F P Q, F Q R और एफ आर पी, तीन फोर्स काम करते हैं, राइट। पार्टिकल है कोई भी, मान लेते हैं ये ये कोई आ, ये समझो कि ये आपका एक ब्लॉक है और ये वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, राइट। और अब इस पर तीन फोर्स काम कर रहे हैं। कैसे फोर्स काम करे तीन, ये देखो इसमें है ना, हाँ गिवन है, एक तो फोर्स ऐसे काम कर रहा है ये एफ पी क्यू, एक फोर्स ऐसे काम कर रहा है आपका एफ क्यू आर, और एक फोर्स ऐसे काम कर रहा है इस पर, एफ आर उल्टा बता दिया मैंने, हाँ डायरेक्शन मतलब ये समझो आपके इस तरह से काम कर रहा है। तो ये तीन फोर्स काम कर रहे हैं, लेकिन इसने दिया है कि तीनों फोर्स का जो हम फोर्स डायग्राम, वेक्टर डायग्राम बनाते हैं फोर्स का, तो वो एक आपका क्या आता है, एक ट्रायंगल आता है, ये वाला ट्रायंगल आता है, राइट। तो अब क्या कर रहा है कि जब इनिशियली वेलोसिटी कितनी थी पार्टिकल की, वी वेलोसिटी थी, जब तीनों फोर्स लग गए और तीनों का जो वेक्टर डायग्राम बनाया तो हमारा इस तरह से एक ट्रायंगल आ गया, राइट, क्लोज ट्रायंगल आ गया। तो हमारी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी ये फोर्स लगाने के बाद में, फाइनल वेलोसिटी इंक्रीज कर जाएगी। देखो वैल्यू दी नहीं है तो क्या करा है कि भाई फाइनल वेलोसिटी आपकी बढ़ जाएगी, मतलब आफ्टर टाइम टी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, या फिर वेलोसिटी कम हो जाएगी, या फिर वेलोसिटी सेम रहेगी। ध्यान करो। अरे हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, क्या कि जब हमारे फोर्सेज का वेक्टर डायग्राम हमने बनाया और वो एक क्लोज्ड लूप आ गया, चाहे वो आपका ट्रायंगल आ गया, चाहे वो आपका स्क्वायर आ गया, या आपका क्या आ गया पेंटागन आ गया, मतलब कुछ भी हो सकता है। अगर वो क्लोज्ड लूप है तो इसका मतलब वेक्टर सम ऑफ फोर्सेज क्या है, जीरो। क्या, एफ इज जीरो. और ये किसकी कंडीशन है, इक्विलिब्रियम की कंडीशन है। इक्विलिब्रियम कंडीशन का मतलब क्या हो गया कि ए आपका उसमें कितना हो जाएगा, जीरो, ए होगा ही नहीं, है ना, क्योंकि नेट फोर्स कितना हो गया, जीरो हो गया। So A is equal to, A is equal to zero. और ए अगर जीरो है आपका एक्सेलरेशन जीरो है, मतलब we change होगा, वेलोसिटी चेंज होगी नहीं, v remains constant, v will be constant, constant. ठीक है बेटा, हाँ, इसका मतलब v final जो उसने पूछा है वो क्या होगा, v के इक्वल ही होगा। ये हमारा आंसर हो जाएगा। आपका NEET में पूछा हुआ है, NEET 2019 में। सिंपल सा अगर एक कॉन्सेप्ट बेस्ड है, अगर आपको ये पता है कि भाई सिग्मा एफ जीरो है, यानी कि अगर उसका फोर्स का जो डायग्राम बनाया, वेक्टर डायग्राम बनाया और वो क्लोज लूप आ गया आपका, तो सिग्मा एफ जीरो हो गया, उसका मतलब ना टोटल जो नेट फोर्स है वो क्या हो गया, जीरो हो गया, और ए जीरो हो जाएगा तो वेलोसिटी चेंज ही नहीं होगी, सिम है ना, ठीक है। अच्छा, अब अगर ये इस तरह की कंडीशन हो कि बहुत सारे फोर्स काम कर रहे हैं एक ही पॉइंट पर, है ना, कई सारे फोर्स काम कर रहे हैं, और ये अगर साम्यावस्था में है, ये इक्विलिब्रियम में है, तो इसका मतलब क्या हुआ सर, कितनी बार बताओगे एक ही बात को कि F sigma F is equal to zero हो गया, है ना। क्या मतलब हुआ कि sir F one plus F two plus F three plus F four plus F five is equal to zero. ये मतलब हो ना, हाँ, सबका वेक्टर सम जीरो हो गया। और अगर हम इसको वैसे देखें और क्या कर सकते हैं इसमें, अगर ये हमें सपोज इनकी वैल्यू गिवन है और किसी एक की वैल्यू गिवन नहीं है तो क्या करेंगे, सिग्मा एफ एक्स कर लेंगे, एक ही प्लेन में है तो सिग्मा एफ एक्स कर लेंगे बेटा। बाकी जब उस केस में क्या होगा, थीटा की वैल्यू सबसे दी होगी। थीटा कौन सा, इस तरह से दिया होगा थीटा की वैल्यू कि आप सिग्मा सबका एक्स के अलोंग के अलोंग एक्स एक्सिस कंपोनेंट निकाल सकते हैं सभी फोर्सेस का, और अलोंग वाई एक्सिस भी कंपोनेंट निकाल सकते हैं। Sigma F Y equal to zero, ये कंडीशन भी लगा सकते हैं, राइट, अगर इनमें से किसी एक की वैल्यू नहीं दी हो तो, जो पूछा हो। और दूसरा क्या हो सकता है, इसका मतलब क्या है, सिग्मा एफ जीरो का मतलब कि भाई अगर इनका वेक्टर डायग्राम ड्रॉ करेंगे हम सबका तो क्या आएगा, वो क्लोज लूप आएगा। चलो करके देखें, ठीक है कर लेते हैं सर। तो एफ वन ऐसे है तो ये हमने एफ वन ले लिया, ये एफ वन। अब क्या करेंगे, एफ वन पर इसके हेड पर एफ टू की टेल, एफ टू इसका हेड और एफ टू की टेल, तो एफ टू के अलोंग डायरेक्शन में ये हमने क्या F two, very good, F three plus F three, F three ये इधर है, इसकी टेल, इसके हेड पर इसकी टेल, ये आपका F three, right. F four, F four ये है, ओके, ये एफ फोर, सेम वही हेड पे टेल रखते जाएंगे। एफ फाइव, एफ फाइव ऐसे है, ये F five, F six, F six ये है, ये आपका एफ सिक्स। देखो क्लोज लूप बन गया। जो वेक्टर डायग्राम बनाया, वेक्टर फो मतलब फोर्स का जो जो भी फोर्सेस काम कर रहे थे उनका हमने वेक्टर डायग्राम बनाया तो क्या बन गया, क्लोज लूप बन गया। क्लोज लूप बनने का मतलब क्या हो गया कि सिग्मा एफ जीरो हो गया। ठीक है बेटा, हाँ कंडीशन ध्यान रखना। अगर दो, इसमें दो मेथड है, वेक्टर एक बार अगर वेक्टर डायग्राम दिया हो और कह रहा हो कि क्लोज लूप बन रहा है तो हम मान लेंगे कि सिग्मा एफ नेट फोर्सेज उस पर पार्टिकल पर या उस बॉडी पर कितने हैं, जीरो है, ध्यान रखना ना। हाँ, और दूसरा अगर हमें कोई जैसे चार की वैल्यू दी हुई है, एक की वैल्यू नहीं दी हुई है, तो क्या देगा हमें, थीटा भी देगा उसका, उसको हम क्या दूसरे मेथड ये हमारा sigma F X equal to zero कर देंगे, सबका एक्स के अलोंग कंपोनेंट ले लेंगे सभी फोर्सेज का, और वाई, वाई के अलोंग कंपोनेंट ले लेंगे, उनको जीरो कर देंगे, उनका सम जीरो कर देंगे। ओके बेटा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, जिसमें कि दो मास दिए हुए हैं एम और एम, दो एम दिया है, एक ये रूट टू, टू एम दिया है जो हैंग कर रहा है इन दोनों मास के हेल्प से ना। हाँ, दो पुली दी हुई है और कैसे है सिस्टम, इक्विलिब्रियम में है, मतलब तीनों मास जो है कैसे हैं, इक्विलिब्रियम में है। इक्विलिब्रियम कंडीशन लगा देंगे, सिंपल सी फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे और इक्विलिब्रियम कंडीशन लगा देंगे। क्या पूछा है, थीटा पूछा है, थीटा कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले सब ये वाला ए मास है, तो चलो ए मास के लिए हम इक्विलिब्रियम कंडीशन बनाएं। हाँ, फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं फटाफट इसका। तो ये पॉइंट मास ले लिया हमने, इसको एम जी नीचे काम करेगा और आपका T two, T two tension है स्ट्रिंग में, तो टी टू ऊपर काम करेगा और कोई फोर्स है नहीं। इस डायरेक्शन में सिग्मा एफ जीरो कर देंगे, वाई डायरेक्शन में सिग्मा एफ वाई आपका zero, that means T two minus M G is equal to zero and T two is equal to M G. Okay, तो ये हमारी पहली इक्वेशन आ गई। ऐसे ही हम दूसरे वाले मास जो है वो भी आइडेंटिकल लग रहा है, लेकिन फिर भी चलो कर देते हैं इसमें भी, क्योंकि उसमें टेंशन टी वन दी हुई है, तो ये एम जी, ये आपका T one, so T one minus M G is equal to zero, that means T one is equal to M G. ये हमारी दूसरी इक्वेशन आ गई। और ये फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को देखें तो क्या हो गया, T one is equal to T two, let's it is T, let's take it is T, so it is T. ठीक है बेटा। हाँ, अब क्या करेंगे हम, इसके लिए फ्री बॉडी डायग्राम बना लेंगे। किसके लिए, ये रूट टू एम मास के लिए। चलो ये भी कर लेते हैं। तो हमने ये रूट टू मास को पॉइंट मास ले लिया, तो root two M G downward direction में, और कौन से फोर्स है भाई, आपका टी टेंशन इसमें काम करेगा, टी इधर भी टी काम करेगा, इसको टी ले लिया ना, हाँ, equal to T equal to T, right. तो क्या होगा, आप इसके कंपोनेंट ले लेंगे, ये थीटा है तो अपवर्ड डायरेक्शन में कौन सा कंपोनेंट हो जाएगा इस टी का, टी कोस थीटा, इधर आपका कंपोनेंट आएगा टी साइन थीटा, इसका भी इस वाले टी का इधर टी साइन थीटा, और एक इसका इधर ये भी थीटा है बेटा, ये भी एंगल थीटा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका टी कोस थीटा, तो टू टी कोस थीटा हो गया। तो अपवर्ड डायरेक्शन में आपका कंपोनेंट आया फोर्स के टू टी कोस थीटा, ये टी साइन थीटा और ये भी टी साइन थीटा। ब्लॉक पर और कोई फोर्स है, कोई भी फोर्स नहीं है, तो ये तो कैंसिल आउट कर दिया एक दूसरे को, है ना। तो वैसे भी हमें पता है साम्यावस्था में है, इक्विलिब्रियम कंडीशन है, तो ये भी आपके क्या होंगे, इस डायरेक्शन में भी फोर्स क्या होंगे, sigma F Y equal to zero. So two T cos theta minus root two m g equal to zero. और टी की वैल्यू कहाँ पर है, टी की वैल्यू तो ये रही एम जी, तो ये हम क्या कर देंगे, टू से नहीं, टू तो अभी नहीं जाएगा, okay. So cos two m g cos theta is equal to, ये इधर ले आएंगे बेटा, root two m g, so m g से m g cancel, cos theta is equal to root two by two, that means one upon root two. और cos theta one upon root कितने में होता है, कितने एंगल के लिए होता है, यानी theta is equal to forty five degree. ये हमारा आंसर हो गया, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। चलो गुड। इस तरह क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं बेटा, सिंपल सा है, अगर हमें ये करने की जरूरत भी नहीं थी, हम सिंपल अगर देखते तो सिंपल हमें ये फ्री बॉडी डायग्राम बनाने की जरूरत थी। और इसमें भी हम देखते सीधा टी आएगी टेंशन, क्योंकि एम जी मास इधर है, एम जी भी उधर है, तो टी टेंशन इक्वल रहेगी दोनों में, ठीक है। मा जो स्ट्रिंग है और पुली है वो मासलेस है, तो क्या होगा, two T cos theta upward component हो जाएगा, वह रूट टू एम जी को बैलेंस करेगा। सिंपल यही लिखनी थी हमें सीधी, अगर हमने प्रैक्टिस की हुई है तो सीधी एक इक्वेशन आती है। चलो ये कंडीशन देखो, इसमें, इसमें टी टी वन पूछा है इसने, तो हम मान लेते हैं कि भाई इसमें टेंशन आपकी कितनी है, टी है इस वाली स्ट्रिंग में, इसमें टी वन है, तो इसके कंपोनेंट ले लेते हैं। अच्छा ये angle okay given, let us assume it is theta, तो अगर ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा हो जाएगा, तो ये आपका कंपोनेंट आ जाएगा टी का, टी कोस थीटा, और ये कंपोनेंट हो गया टी साइन थीटा, राइट। हम इस पॉइंट का ही, पी पॉइंट का ही क्या लेते हैं, नीचे एम जी रहेगा, अगर इसका हम देखें तो एम जी नीचे का, चलो पहले मास का कर लेते हैं। इसमें टेंशन अगर मान लेते हैं हम टी टू है, तो हम इसका पॉइंट मान, इस ये वाला है, इस वाले मास का हम फ्री बॉडी डायग्राम बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं सर। एम जी नीचे और ऊपर कितना टी टू, यानी टी टू क्या हो गया, एम जी के इक्वल हो गया। सिंपल है ना, दिख रहा है ना, हाँ वेरी गुड। अब हम पॉइंट पी का जो है, जहाँ पर तीनों टेंशन मतलब तीनों स्ट्रिंग मिल रही है, वो कॉमन नोड है, वहाँ पर हम क्या करते हैं, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं पी का। तो पी का जब फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो देखो पी नीचे की तरफ टी टू लग रहा है, टेंशन हमेशा अवे लगती है बेटा, है ना, हाँ तो इतनी बार पढ़ चुके हैं हम। तो टी टू किसके इक्वल है, एम जी के इक्वल है। टी टू देखो ये एम जी के इक्वल है ना, T two, T two is equal to M G, okay. ये डायरेक्शन में टी कोस थीटा, टी कोस थीटा, इस डायरेक्शन में टी वन है, इस स्ट्रिंग में टेंशन टी वन, और अपवर्ड डायरेक्शन में कितना फोर्स है, टी साइन थीटा, उसका कंपोनेंट टी का, टी साइन थीटा। और कोई फोर्स पॉइंट पी पर, नोड पर नहीं सर, और तो कोई फोर्स नहीं है। तो सिंपल सी बात है, T sine theta equal to क्या आएगा, एम जी आएगा। कैसे, वाई डायरेक्शन में sigma F Y equal to zero लिखेंगे तो ये पहली इक्वेशन आ गई हमारे पास में। एक्स में लिखेंगे so T one equal to क्या आ जाएगा, टी कोस थीटा आ जाएगा। ये हमारे पास में दूसरी इक्वेशन आ गई बेटा, ठीक है। निकालना क्या है हमें, टी वन कैलकुलेट करना है, तो टी वन कैलकुलेट करेंगे तो क्या आ गया, T one by M G equal to T cos theta upon T sine theta. तो ये क्या आ गया, one upon tan theta, that means T one is equal to M G M G by tan theta. ये आपका आंसर हो गया। मुश्किल नहीं है ना, सिंपल करना है, कंपोनेंट लेने हैं। अगर फोर्स किस पे है, एक्स और वाई का अलोंग में नहीं है तो कंपोनेंट ले लो बेटा। कंपोनेंट लेके टोटल फोर्स को जीरो रख दो उस डायरेक्शन में, sigma F X equal to zero, sigma F Y equal to zero, आपका इक्विलिब्रियम कंडीशन को फुलफिल करने के लिए जो अननोन है वो कैलकुलेट हो जाएगा। अब ये देखो इसमें दिया है एक आपका मास ये है, ये पुली है, मासलेस पुली है, मासलेस स्ट्रिंग है, पुली का भी मास दे दिया इन्होंने, ठीक है। तो force on pulley by clamp, ये क्लैंप है, इससे फोर्स कैसे लगेगा, ओके। तो कौन सा फोर्स पूछ रहा है ये, ये मतलब क्लैंप से फोर्स कैसे लगेगा। तो क्लैंप से मतलब एक तो इधर टी लग रही है टेंशन, अगर इसमें स्ट्रिंग में टी टेंशन मान लेते बेटा, एक तो टी इधर है, एक पुली पर हम देख रहे हैं ना, तो पुली से आवे टेंशन इधर, एक टी है इधर, यानी कि फोर्स तो ऐसे लग रहा है, तो यानी कि इस पर कहीं पर ये डायरेक्शन में रिएक्शन आएगी, राइट। और ये एक एम जी लगेगा इसका, कौन सा एम जी किसका, ये एम स्मॉल पुली का मास भी तो नीचे लगेगा ना बेटा, इस पर क्लैंप पर ही, क्लैंप पर ही लगना है ऑब्वियसली, तो ये आपका एम जी इधर लगेगा। हमने वैसे ही फोर्स दिखा दिया, राइट, ओके। और ये रिएक्शन फोर्स आएगा कहीं पर, किसका, क्लैंप का। तो चलो फ्री बॉडी डायग्राम बना देते हैं, पहले इसका कर लें। ये तो सीधी सी बात दिख रही है हमें, T equal to M G है सर, है ना। तो क्या आ गया पहला हमारा, इससे देखने पर, इसको ऑब्जर्व करने पर T equal to M G है, राइट। अब इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं, किसका, पुली का। चलो पुली का बना रहे हैं हम, तो पुली का ही कलर ले लेते हैं, ओके। तो क्या हो गया, पुली का मास नीचे की तरफ बेटा, कौन सा है, एम जी है। ओके, ये टेंशन टी डाउनवर्ड डायरेक्शन में पुली पर ही लग रही है ना, हाँ ये वाले एंड पर ये टेंशन टी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, एक टी आपका इधर लग रहा है टी, ये वाली स्ट्रिंग में, ये वाले पोर्शन में, राइट। और कौन सा फोर्स बच गया, normal reaction force N, right. ये एन क्या कर रहा है, एन किसको, इन दोनों का, और साम्यावस्था की कंडीशन है तो इनका जो रिजल्टेंट आएगा वो क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो बेटा ये देखो ये दोनों किस पर हैं, 90 डिग्री पर, ये वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन, ये वाला अलोंग एक्स एक्सिस है ना, तो ये एक्स, ये एक्स एक्सिस का अलोंग है, ये वाई एक्सिस का अलोंग है। तो इन दोनों का अगर हम क्या कर दें, रिजल्टेंट निकाल लें, तो वो इसको बैलेंस करना चाहिए इनको, तभी तो साम्यावस्था रहेगी। अगर रिजल्टेंट में कुछ डिफरेंस आता तो क्या होता, पुली टूट जाती, फोर्स लगता उस डायरेक्शन में, राइट। तो ये कितना हो गया फोर्स, यानी टी कितना होता है, टी एम जी होता है। That means हमारा अगर हम वैसे देखें तो एन को एक बार के लिए भूल जाते हैं हम, इनका क्या कर लेते हैं, सीधा हम वो बना लेते हैं। ये देखो ये नीचे फोर्स कितना लगा वाई डायरेक्शन में, M G plus M G, है ना, क्लियर है। यानी that is equal to M plus small M G. Okay, ये तो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है पुली पर, और इधर कितना फोर्स लग रहा है टी के equal, T is equal to M G है बेटा। तो देखो एक्स डायरेक्शन यानी कि ये सिग्मा एफ एक्स कितना हो गया, sigma F X is equal to M G, और sigma F Y is equal to आपका एम प्लस एम जी, ये हो गया। तो एफ एक्स आ गया हमारे पास, एफ वाई आ गया, रिजल्टेंट निकाल सकते हैं बिल्कुल सर। एफ क्या होता है, दो फोर्स अगर हमें एफ वन और एफ टू दिए हों तो बेटा रिजल्टेंट क्या होता है सर, एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos of theta का स्क्वायर रूट, ये किसके इक्वल आ गया, ये इन दोनों के रिजल्टेंट के बराबर आ गया। यही फॉर्मूला होता है ना सिंपल। तो यहाँ पे क्या है, एफ एक्स ये है, एफ वाई ये है, तो बेटा सिंपल फॉर्मूला लगा दो, रिजल्टेंट फोर्स आ जाएगा आपके पास में। और क्योंकि एक्स और वाई दोनों के किसमें है, थीटा के इक्वल है, तो थीटा मतलब सॉरी दोनों ही थीटा कितना है दोनों में, दोनों में थीटा 90 है, तो 90 का मतलब कितना हो गया कि भाई ये वाली टर्म जो जीरो हो गई, तो बचा क्या F one square plus F two square.
यानी F one, F X direction में एफ वन मान लेते हैं, इसको एफ टू मान लेते हैं। तो हमारा एफ आर जो हो गया, जो कि हमारा किसके इक्वल है, एन के इक्वल। एफ आर कहाँ पर आएगा बेटा, देखो सिंपल सी बात है, ये है ये है तो इधर कहीं पे आएगा, ये एफ आर आएगा, राइट। और ये किसको, एन को बैलेंस करेगा, तो एफ आर किसको, एन को बैलेंस कर रहा है। तो ये देखो, ओके, ये आ जाएगा हमारा एफ आर की वैल्यू, इसका स्क्वायर यानी एम जी का स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर यानी एम प्लस स्मॉल एम का स्क्वायर इंटू जी का भी स्क्वायर यानी जी स्क्वायर, जी तो बाहर आ जाएगा, तो ये क्या बच गया, M square plus M plus M का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट इंटू जी। ये आंसर हो गया बेटा, क्योंकि ये किसके इक्वल है, ये एन के इक्वल हो जाएगा एफ आर, तभी तो बैलेंस होगा ना, साम्यावस्था तभी आएगी। तो ये आंसर हो गया। थोड़ा सा टीडीएस है ना, हाँ कुछ भी नहीं है बेटा। अगर ये एम जी आपका पुली का मास जीरो होता तो एम को जीरो रख देंगे हम, सिंपल सी बात है। यानी कि दो डायरेक्शन में फोर्स था, उनका रिजल्टेंट निकाला, रिजल्टेंट को किससे, नॉर्मल, क्योंकि वो किससे सपोर्ट होगा, नॉर्मल रिएक्शन से ही सपोर्ट होगा। नॉर्मल रिएक्शन के इक्वल रख दिया हमने, और वो हमारा रिजल्टेंट इन दोनों फोर्स का जो था एक्स डायरेक्शन में और वाई डायरेक्शन में, उसको क्या कर दिया, उन दोनों का रिजल्टेंट निकाल दिया, रिजल्टेंट को नॉर्मल रिएक्शन के बराबर रख दिया। यही था बेटा। चलो तो उम्मीद है कि आपको ये चीज़, ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। साम्यावस्था में क्या करना पड़ता है, सिंपल सा रिकैप कर लेते हैं एक बार। भाई टोटल जो फोर्स है उसका वेक्टर सम जीरो होना चाहिए, और उसके लिए क्या होना चाहिए, sigma F X equal to zero, sigma F I equal to zero, है ना, ठीक है। ये कंडीशन है साम्यावस्था की, इक्विलिब्रियम की कंडीशन। ये पुट कर दो किसी भी क्वेश्चन में, क्वेश्चन आपका सोल्व हो जाएगा। तो बेटा चलो ठीक है, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। नॉलेज बांटने से बढ़ती है, ध्यान रखना, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।